हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel genius shiksha पर। तो दोस्तों आज के इस class में हम english padhna, likhna और bolna सीखेंगे। यानी इस class में हम आपको जो है ना बिना मात्रा वाले Teen akshar से बने शब्द को यहाँ पे english में लिखा गया, इसको जो है ना hindi में आपको लिखना और पढ़ना सिखाएंगे, ताकि आपको जो है ना english में नाम पढ़ना आ जाएगा और कहीं पे भी बोर्ड पे लिखा रहेगा, Teen akshar से बना शब्द होगा या कोई भी नाम होगा तो आप उसको आसानी से पढ़ दीजिएगा। ठीक है, चलिए फिलहाल यहाँ पे हम इस class को शुरू करते हैं। आप जो है ना class को last तक और पूरे ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। और इस class को जो है ना आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन दिखेगा ना तो ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी class अपलोड करेंगे आप तक पहुंचता रहेगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए S A M A Y क्या है, S A M A Y, इसको क्या पढ़ेंगे, यही चीज आज की इस class में हम लोग सीखने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, तो पिछले class में हमने क से ज्ञ तक और अ से अह तक hindi का जो मात्रा होता, hindi का जो अक्षर होता है आपको जो है ना english में सिखाया था, और साथ में दो अक्षर वाले शब्द को भी, अ, लिखना आपको हम पढ़ना सिखाए थे। ठीक है ना, फिलहाल यहाँ पे देखिए क्या है लिखा है, इसको पढ़ेंगे समय। कैसे पढ़ेंगे, तो देखिए यहाँ पे बोले थे ना कि एस ए से क्या होगा, स होगा, होगा ना, तो दंत स और एम ए से क्या होगा, म, और लास्ट में य है तो य के लिए क्या लिखेंगे, वाई है तो ये य होगा। ठीक है ना, लास्ट में यहाँ पे ए नहीं लगा है, तो पिछले class में ही आपको बता दिया था कि कोई भी शब्द हो उसके लास्ट में जो है ना अ का साउंड का उच्चारण नहीं होता है, बिना मात्रा वाले शब्द को ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो क्या होगा, समय। देखिए यहाँ पे एस ए से क्या हो गया, स, एम ए से क्या हो गया, म, वाई से य, तो इसको एक साथ लिख दिया गया, यहाँ पे क्या बन गया, समय बन गया। ठीक है, तो इसी तरह से जो है ना आप पढ़िएगा। ठीक है ना, चलिए यहाँ पे देखिए ये क्या लिखा है, एन ए एम ए के, इसको क्या पढ़ेंगे, नमक। देखिए यहाँ पे न, एन ए से न, एम ए से म, के से क, लास्ट में यहाँ पे ए नहीं लिखा गया क्योंकि नमक हो जाएगा, गलत हो जाएगा, नमक होता है। देखिए यहाँ पे पढ़िए इसको, नमक, लास्ट वाला अक्षर में अ का साउंड नहीं आता है इसलिए यहाँ पे हम ए नहीं लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए ए, तो ए का english क्या होता है, अ और एस ए है तो क्या लिखेंगे यहाँ पे? स और लास्ट में एम है तो एम का म, क्या हो गया? इसको क्या पढ़ेंगे? असम। यहां पे देखिए क्या लिखा है? कसम। देखिए यहां पे के ए से क, एस ए से स, एम से म, तो क्या बन गया? कसम। यहां पे देखिए सफल, एस ए से स, एफ ए से क्या होगा? फ। पी एच ए से भी क्या होता है? फ होता है, और एफ ए से भी फ होता है, ठीक है। और यहां पे देखिए ल है लास्ट में, एल है तो एल का क्या होगा? ल, तो क्या बन गया? सफल। यहां पे देखिए शहद, देखिए यहां पे एस एच ए से क्या होता है? तालव्य श, एच ए से क्या होगा? ह, और डी का क्या होगा? द होगा, तो क्या बन गया? शहद। इसी तरह से आप पढ़िएगा। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहां पे पलक, देखिए यहां पे पी ए से क्या होगा? प, पी ए से क्या होगा? प, एल ए से ल, के से क, पलक। अजय, ए से अ, जे ए से ज, वाई से, वाई से क्या होगा? वाई से य, अजय। वतन, वी ए से क्या होता है? व होता है, या डब्ल्यू ए से क्या होता है? व। टी ए से यहां पे त होगा, टी ए से त भी होगा, लेकिन यहां पे वतन पढ़ा गया तो व त और एन के लिए क्या होगा? न, वतन। रकम, आर ए से र, के ए से क और एम का क्या होगा? म, रकम। गगन, जी ए से ग, जी ए से ग और एन के लिए न, क्या हो गया? गगन। पवन, क्या हो गया? पवन, पी ए से प, डब्ल्यू ए से क्या होगा? व, एन के लिए न, पवन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। मदन, एम ए से म, डी ए से द, एन से न, मदन। समझ, एस ए से स, एम ए से म, जे एच से झ, समझ। झगड़, जे एच ए से झ, जी ए से ग, डी से ड, झगड़। अटल, ए से अ, टी ए से ट, यहाँ पे होगा अटल, एल का ल, अटल। उधर, यू का ओ, डी एच ए से ध, आर से र, उधर। चयन, सी एच ए से च, वाई ए से य, एन से न, चयन। ठीक, चलिए यहां पे देखिए नयन, तो एन ए से न, वाई ए से य और एन से क्या होगा न, तो क्या बन गया नयन। यहां पे देखिए गरम, तो क्या होगा गरम का जी ए का ग, आर ए से र, एम से म, गरम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। कफन, देखिए यहां पे कफन, के ए से क, एफ ए से फ, एन के लिए न, कफन। पहल, पी ए से प, एच ए से ह, एल से ल, पहल। गजब, जी ए से ग, जे ए से ज, बी से ब, गजब। सड़क, एस ए से स, डी ए से ड, के से क, सड़क। रकम, आर ए से र, के ए से क, एम से म, रकम। अचल, ए से अ, सी एच ए से च, एल से ल, अचल। ठीक, डगर, डी ए से ड, जी ए से ग, आर से र, इसको दगर नहीं पढ़ेंगे, दगर नहीं होता है, डगर होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा पढ़ते समय, क्योंकि डी ए से ड भी होता है और द भी होता है, लेकिन यहाँ पे ड द जो है ना सही नहीं होगा, दगर नहीं होगा, डगर होगा। ठीक है, तो पढ़ते समय आप ध्यान रखिएगा कि सही उसका शब्द होना चाहिए। ठीक है, सनम, देखिए एस ए से स, एन ए से न, एम से म, सनम। नहर, एन ए से न, एच ए से ह, आर से र, क्या बन गया नहर।
भजन, बी एच ए से भ, जे ए से ज, न के लिए एन, एन के लिए क्या होगा? न, भजन। फसल, देखिए पी एच ए से क्या होगा? फ, यहाँ पे एफ ए भी रहेगा तभी फ पढ़ा जाएगा, ठीक है। एस ए से स, एल से ल, फसल। रतन, रतन होगा, रटन नहीं होता है, रटन, ट नहीं पढ़ाया जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। आर ए से र, टी ए से ट भी होता है और त भी होता है, लेकिन यहाँ पे उच्चारण होगा, सही उच्चारण होगा रतन, टी त होगा, ठीक है, न के लिए, एन के लिए न हो जाएगा, रतन, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे वजन, वी ए से व, जे ए से ज, एन से न, वजन। नगद, एन ए से न, जी ए से ग, डी से द, नगद। तड़क, टी ए से त, डी ए से ड और यहाँ पे के से क, तड़क। लगन, एल ए से ल, जी ए से ग, एन से न, लगन। कलम, के ए से क, एल ए से ल, एम से म, कलम। इधर देखिए आई, आई से छोटी ई, डी एच ए से क्या होगा? ध, आर से र, ढ भी होगा तो ढ उच्चारण इधर नहीं होता है, इधर होता है, इधर, ठीक। देखिए यहाँ पे चमक, सी एच ए से च, एम ए से म, के से क, तो क्या बन गया? चमक। सदन, क्या है? सदन, एस ए से स, डी ए से द, एन से न, सदन, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। जगत, जे ए से ज, जी ए से क्या होगा? ग, टी से त, जगत। भटक, देखिए यहां पे गलत हो गया है, यहां पे मीनिंग ही गलत हो गया है, यहां पे बी एच होगा, B H A T A K, भटक। देखिए यहां पे बी एच ए से क्या होगा? भ, टी ए से ट, के से क, भटक। इसको सही कर लीजिएगा आप लिखते समय, B H A T A K, भटक।
चरण, सी एच ए से च, आर ए से र, एन से यहाँ पे अणा उच्चारण होगा क्योंकि चरण होता है, ठीक। भात भटक, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी भटक हो गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे बी एच ए से भ, टी ए से ट, के से क, भटक। देखिए यहाँ पे सही मीनिंग से देख लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है। शहर, एस एच ए से तालब श, एच ए से ह, आर से र, शहर। नरम, एन ए से न, आर ए से र, एम से म, नरम। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भवन, बी एच ए से भ, वी ए से व, एन से न, भवन। रबड़, आर ए से र, बी ए से ब, डी से ड, रबड़। ठहर, टी एच ए से ठ, एच ए से ह, आर से र, ठहर। वचन, वी ए से व, सी एच ए से च, एन से न, वचन। भगत, बी एच ए से भ, जी ए से ग, टी से त, भगत। भरत, देखिए यहाँ पे बी एच ए से भ, आर ए से र, टी से त, भरत। इस तरह से जो है ना english में भारत भी लिखा जाता है, ध्यान रखिएगा, भारत और भारत एक ही जैसे लिखा जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। बहन, बी ए से ब, एच ए से ह, एन से न, बहन। कड़क, के ए से क, डी ए से ड, के से क, कड़क। सरल, एस ए से स, आर ए से र, एल से ल, सरल। नगर, एन ए से न, जी ए से ग, आर से र, नगर। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस बिना मात्रा वाले Teen akshar के शब्द को english से hindi में पढ़ने लिखने का class में बस इतना ही। आज का class आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इस class को ना आप अपने सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा ताकि वे भी इस class के माध्यम से english से hindi में पढ़ना लिखना और बोलना सीखते रहे। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में।